नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज किस वीडियो में हम जानेंगे कि आप किस तरीके से MS Word के अंदर अपने पेपर साइस को डिफॉल्ट सेट कर सकते हैं जैसे एक्जामपल के लिए हम आपको बताए जैसे हम साइस पर जाते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारा A4 साइस का पेपर है जिसका साइस है 21 सेंटीमेटर इंटू 29.7 सेंटीमेटर अब मैं चाहता हो कि जब भी मैं MS Word को ओपन करूँ तो यहाँ पर यह जो A3 का साइस है मेरा वो साइस यहाँ पर रेप्रेजन्ट होना चाहिए यानि जब भी मैं MS Word ओपन करूँ तो हमारे पेज का जो साइस हो वो A4 की बचाए A3 आना चाहिए अब जैसे कि मैं जब भी यहाँ पर नया पेज लेता हूँ फाइल पर जाकर करके माल दीजे मैंने आपर न्यू यहाँ पर रेप्रेजन्ट हो तो यह सेटिंग्स आप कैसे कर सकते हैं इसके लिए आप नीचे की तरफ आपको एक option दिखाई देगा more paper size का इस पर आपको क्लिक करना है इस पर जैसी आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने page setup का एक option आपको दिखा देगा इस drop down पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको जिस भी paper size को select करना है आप यहाँ से उसे select कर सकते हैं तो माल नीचे मैं A4 की जगा यहाँ पर A3 चाहता हूँ तो A3 पर जैसे मैं आप इस select करूँगा तो आप देखेंगे उसकी width और उसकी height यहाँ पर आपके साम notification आ जाएगी जिसमें लिखा है कि do you want to change the default setting for page setup इसके बाद आप नीचे की तरफ देखेंगे यहाँ पर लिखा हूँ है this change will affect all the new documents based on the normal templates तो जैसी आप इसको select करके यहाँ पर yes करेंगे तो आप जब भी MS Word को next time open करेंगे या कोई भी नया page यहाँ पर insert करेंगे तो उसका paper size by default A3 का ही आपके सामने represent होगा मैं इसको दिखा देता हूँ मैं वापस से file value option पर जाता हूँ यहाँ पर blank document को select करता हूँ और blank document को select करने के बाद जैसी में layout page पर वापस से जाता हूँ page setup पर वापस से click करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारा default size है वो यहाँ पर A3 आपके सामने represent हो गया अब मैं MS Word को पूरी तरीके से cut कर देता हूँ और फिर freshly तरीके से MS Word को open करके आपको दिखाता हूँ कि इसका size क्या आता है अब आप देखेंगे हमारा MS Word यहाँ पर cancel हो चुका है अब मैं MS Word को open करने के लिए अपने keyboard से press करता हूँ window class R और यहाँ पर type करता हूँ window window डालने के बाद जैसे enterprise करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर blank document का option आ गया इस blank document पर जैसे हम click करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने में अपने पेपर साइज को default सेट कर सकते हैं अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेर शेयर जरू कीजेगा धन्यवाद